Children, children, from today we will start revision of the poem at the zoo. So first understand the poem. Be careful what you say or do when you visit the animals at the zoo. इसमें पोएट कहता है कि जब भी आप जू विजिट करने जाएं, एनिमल्स को देखने जाएं, तो you should be careful about what you say or do. आपको केयरफुल रहना चाहिए जब भी आप एनिमल्स को देखने जू जाओ तो you should be careful कि आप वहाँ पे क्या कह रहे हो, क्या कर रहे हो, तो हमेशा आपको केयरफुल रहना चाहिए। कोई भी ऐसी बैड चीज़ नहीं कहनी या करनी चाहिए जिससे कि एनिमल्स को हर्ट हो। ठीक है, आपने देखा होगा कई लोग क्या करते हैं, मूंगफली खा के उसके छिलक एनिमल्स की तरफ भी फेंकते हैं। ठीक है, उनके लिए तो फन है बट एनिमल्स को हर्ट होता है। So we should behave nicely when we visit the zoo. Don't make fun of the camel's hump. He is very proud of his noble bump. जब भी आप वहां पे कैमल को देखो, ठीक है, तो we should not make fun of his hump. Hump क्या होता है? This part, this round projecting part जो होता है, it is called hump. तो कैमल को अपने इस हम्प का बहुत प्राउड होता है, हमें उसके इस हम्प का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। You know, जो कैमल होता है वो अपना फैट यहाँ पे स्टोर करता है और आपको पता है कि कैमल्स जो होता है कई दिन बिना खाए पिए रह सकता है। कैसे? वो इस फैट को जो यहाँ पे स्टोर करता है, उसे इस फैट से जब उसे कुछ खाने को नहीं मिलता तो वो इसी फैट को यूज करता है, उसको एनर्जी मिलती है इसी फैट से। So is very proud of his hump. ठीक है, तो we should not make fun of camel's hump. तो हमें कैमल के हम्प का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। Now come on the next paragraph. Don't laugh too much at the chimpanzee. He thinks he is as wise as you or me. हमें चिंपैंजी को देख के हंसना नहीं चाहिए, उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। ठीक है, जैसे हम ह्यूमन बींग्स अपने आप को बहुत स्मार्ट इंटेलिजेंट समझते हैं, ठीक है, हम सोचते हैं हम बहुत इंटेलिजेंट हैं, तो ऐसे ही चिंपैंजी एनिमल, ठीक है, चिंपैंजी हो गए और बाकी एनिमल्स भी जो हैं वो अपने आप को इंटेलिजेंट समझते हैं। ठीक है, तो वो जैसे हम कहते हैं हम इंटेलिजेंट, तो उनके लिए वो भी इंटेलिजेंट है। So we should not laugh at them. Now in the next paragraph, and the penguin strutting round the lake can understand remarks you make. Strutting means moving about proudly. ये देखो क्यूट सी है ना पेंगुइन्स। तो पेंगुइन्स जब है मूव करती हैं, ठीक है, तो you should make comments carefully.
आपको पेंगुइन्स को देख के जो भी कमेंट करते हो उसके बारे में ध्यान रखना चाहिए, कोई भी नेगेटिव कमेंट नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो कुछ भी आप कहते हो पेंगुइन्स बहुत इजीली समझती हैं। सो, हमेशा पॉजिटिव रिमार्क्स करने चाहिए, नेगेटिव कमेंट नहीं करना चाहिए, बुरा नहीं कहना चाहिए। Treat them as well as they do you and you will always be welcome at the zoo. हमेशा उनको अच्छे से ट्रीट करना चाहिए एनिमल्स को। जैसे हम ह्यूमन बींग्स में फीलिंग्स होती हैं वैसे एनिमल्स में भी फीलिंग्स होती हैं, ठीक है। They also need love and care affection. उनको भी लव केयर अफेक्शन की जरूरत होती है, ठीक है ना। अगर हमारे साथ कोई अच्छा बिहेव करता है तो हम खुश होते हैं उनसे मिलके। तो in the same way if you behave nicely, if you will treat nicely them, so they will always welcome you at the zoo. So this is the poem at the zoo. So we should behave nicely when we visit the animals at the zoo. Clear children?